हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie shuvie. मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, उनका नाम तो मुझे नहीं पता है क्योंकि कई बार हैंडल कुछ भी लिख देते हैं लोग यूजुअली, जो उनको पसंद आता है, उनकी इच्छा है। उन्होंने बोला कि यार The Kashmir Files करके एक नई मूवी आ रही है, विवेक अग्निहोत्री ने बनाई है, बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है, क्या आपने trailer देखा? और अगर आपने देखा तो आपने reaction नहीं दिया, तो क्या आप भी उन्हीं लोगों की तरह हैं जो सिर्फ आ, मसाला मूवीज़ देखते हैं और सेंसिटिव टॉपिक्स के ऊपर नहीं अपनी प्रतिक्रिया देते हैं? तो मेरा जवाब यही था कि ऐसा नहीं है दोस्त, क्योंकि जब अर्थ थर्सडे आई थी और उसके ऊपर मेरी प्रतिक्रिया और साथ ही साथ में एक एक्सप्लेनेशन वीडियो मैंने अलग से बनाया था क्योंकि वो वुमेन राइट्स के ऊपर था। उसके बारे में कुछ हम एज अ ह्यूमन बीइंग भी जानकारी रखते हैं कि वुमेन को किस तरीके से रिस्पेक्ट देनी चाहिए। ये जानकारी और कॉमन सेंस दोनों का मिश्रण है। जहाँ तक कश्मीर का मामला है, जहाँ तक आर्टिकल 370 का मामला है, कश्मीरी पंडित्स का मामला है और जो जेनोसाइड हुआ नाइनटीन नाइन्टीज़ ऑनवर्ड उसका जो मामला है, मेरी जो नॉलेज है वो इतनी लिमिटेड है कि मैं उसके ऊपर कोई भी चीज़ अगर मैं प्रतिक्रिया देता हूँ तो वो बहुत ही बेवकूफ़ी होगी मेरे पार्ट के ऊपर, क्योंकि जिन लोगों के साथ ये अत्याचार हुआ है वो लोग कैसे कंज्यूम करेंगे इसको, वो लोग कैसे कंज्यूम करेंगे, ये कैसा इडियट इंसान है जिसको आ, पूरा मुद्दा ही नहीं पता है। मेरे को जो पता है वो पता ये है कि ह्यूमैनिटी जो है वो सबसे बड़ी होती है और कोई भी ह्यूमन दूसरे ह्यूमन के साथ इस तरीके का व्यवहार, उसको मार देना, उसको जलील करना, अपने घर से उधेड़ देना, ये ह्यूमैनिटी तो नहीं है। ये तो मुझे समझ में आता है। इसके पीछे क्या पॉलिटिकल रीज़न रहे, आ, हमारी सरहदों के पीछे जो दूसरे मुल्क हैं उन्होंने कितनी हवा दी इस, इसको, आ, कितना फाइनेंशियली सपोर्ट किया ताकि ये हमारे घर में आग लग जाए, और क्या पॉलिटिकल रीजंस थे इंडिया के अंदर, trailer देखने के बाद लग रहा है जिसकी वजह से ये जो जेनोसाइड हुआ आ, वो जेनोसाइड कभी माना ही नहीं गया और अलग अलग तरीके से पेश किया गया। और मैं बिल्कुल मानता हूँ कि कुछ मूवीज़ के अंदर हम एक साइड और एक कम्युनिटी के बारे में कुछ एक्स्ट्रा ही दिखाते हैं और जो शायद हिंदू समाज है उसके बारे में थोड़ा कम दिखाते हैं कि उनकी बैकग्राउंड क्या थी, उनकी हिस्ट्री क्या है, उनका कंट्रीब्यूशन क्या है, वो आया गया ही हो जाता है। और हमने देखा है कि बहुत सारी बारी हिंदू भगवान का भी मजाक उड़ जाता है and people get away with it. और ये थोड़ा सा अच्छा तो नहीं लगता सुनने में, हालांकि मैं फिर भी यही मानता हूँ कि हर रिलीजन से ऊपर ह्यूमैनिटी होती है और ह्यूमैनिटी से बड़ा कुछ भी नहीं होता। अगर you start respecting other individual and his rights तो आपको ऐसा लगने लग जाता है कि आपने ऑलमोस्ट भगवान को ही पा लिया। और I think कोई भी भगवान हो, कोई भी रिलीजन हो, वो यही चाहता होगा कि अच्छे कर्म करो, दूसरे की इज्जत करो, आ, मारना, आ, किसी की बेइज्जती करना, ये सब चीज़ें तो किसी भी रिलीजन के अंदर नहीं लिखा होगा। I am sure किसी भी रिलीजन में नहीं होगा ये। तो उसी भावना से मैं trailer की प्रतिक्रिया अपनी यही रखूँगा कि मुझे इसके बारे में नॉलेज कम है कि ये क्यों हुआ, आ, कैसे हुआ, लेकिन ये देख के तो दिल धड़क गया कि आपको किस आपके घर से निकाल दिया जाता है, आपकी बहू बेटियों के साथ जो होता है वो जो थोड़ा बहुत भी दिखा, आपके सामने अपने फैमिली मेम्बर्स को मार दिया जाता है, तो आपकी एकदम रूह कांप जाती है और मतलब गूज बम्स होते हैं। मेरे को भी इस टाइम गूज बम्स बिल्कुल ऐसे फील हो रहे हैं, लेकिन आप सिर्फ अभी तो ये एज अ फिक्शन के ऊपर एक्सप्रेशन दे पा रहे हैं। जो इनके साथ हुआ होगा तो I am sure बहुत ही खौफनाक रहा होगा। और अब थोड़ा सैड है कि इस तरीके की चीज़ें होती हैं। 1984 में भी इस तरीके की चीज़ें हुई, आदमी आदमी को ही मार रहा है और एक जगह पे हम बोलते हैं कि यार प्यार बढ़ना चाहिए, एक ही एक ही मुल्क है, एक ही शहर, एक ही इंडिया है, हम हिंदुस्तानी हैं, हम हिंदुस्तानी होके एक दूसरे के साथ मिल बांट के चलना चाहिए। कोई वो नॉर्थ इंडियन साउथ इंडियन नहीं होता है, कोई ऐसे ईस्ट वेस्ट नहीं होता, सब एक हैं। फिर उसके बाद कुछ कुछ चीज़ें आती हैं विदाउट फुल नॉलेज, बस बन जाते हैं लोग। वो बोलते हैं ना, बस सर पे बांधा कफन और निकल लिए आज़ादी पाने के लिए। आज़ादी किससे पा रहे हैं? अपने ही लोगों से, अपने ही, ही कंट्री से आज़ादी पा रहे हैं। तो समझ में नहीं आई ये वाली बात। और यहाँ पर जिस तरीके से ब्रेव तरीके से दिखाया गया है ये, मैं इसको तारीफ़ करनी होगी। I think सबसे पहले तो विवेक अग्निहोत्री की। मैं उनके इंटरव्यू सुन रहा था कुछ, और बहुत सारे इंटरव्यू सुने उनके भी यूट्यूब के ऊपर, आप भी जाना। और Kashmir Files से रिलेटेड ही है, आप तीन चार साल पुराने देखोगे, एक तो बहुत पुराना है, तकरीबन दो साल पुराना है, जब वो कश्मीर में फर्स्ट टाइम गए शूट वूट करने के लिए, ढाई साल पुराना के आसपास। तो उनका जो मंशा थी, उनका जो उनका जो बोलने का जो लहजा था, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया कि the reason I am making this movie is that there is a wrong narrative which I want to correct. क्योंकि बहुत से ऐसे नरेटिव हमारे सामने आ रहे हैं आज की डेट के अंदर, शायद जो हम हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। और ये बात तो आज की डेट में बिल्कुल सच हो चुकी है कि जो हमें मीडिया परोसता है, जो हम मूवीज़ वगैरह में, वेब सीरीज़ में कंज्यूम करते हैं, हम उसी को सच मानते हैं। और जो लोग बोलते हैं कि हम नहीं मानते, हम तो वेल रिसर्च्ड हैं, I think कोई शर्म नहीं है, मेरे को भी कोई शर्म नहीं है कि मुझे इस टॉपिक के बारे में नहीं पता है। मैं जानना चाहता हूँ, मैं ये मूवी देखूँगा ताकि मुझे पता चले कि क्या हुआ था। और उसके बाद भी मैं एक मिनट का पॉज ज़रूर दूंगा। और दोस्तों मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक मिनट का पॉज देना ज़रूरी होता है। जब भी आप कोई कॉन्टेंट को कंज्यूम करें, उसके बाद एक P A U S C दें, यानी एक पूर्ण विराम, एक फुल स्टॉप लगाएं, उसको कंज्यूम करें, उसको इंटरनलाइज करें। आप देखें कि किसने आपको क्या परोसा है, अपना दिमाग लगाएं, प्रोसेस करें, एकदम बस भाग ना पड़ें। क्योंकि भागने से क्या होता है कि आज की डेट में आप सोशल मीडिया पे भी देखते होंगे कमेंट बाजी और ये सब गाली गलौच, एम सी बी सी, पता नहीं क्या क्या हो जाता है। उसको फुल स्टॉप लगाने की ज़रूरत है। इतनी एक्साइटमेंट क्यों है लाइफ के अंदर? राइट चीज़ों के लिए आपको राइटफुल एक्ट करने होता है, राइटफुल एक्ट के लिए आपको एक पॉज चाहिए होता है ताकि आप सोच पाओ कि ये क्या हुआ, किसके साथ हुआ, what can be your contribution and if your contribution can really help the community सोसाइटी और that person, तो वो क्या कर सकते हो, उसकी आर्टिकुलेशन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। आप आर्टिकुलेट नहीं कर पाते हो, बस अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल देते हो, वो किसी के भी यूज़फुल नहीं है। तो अभी मैं मूवी के reaction, छोटे मोटे Review के रिएक्शंस के अंदर ही ये फ्रस्ट्रेशन देखता हूँ, which is not right, right. So जितने भी नए यंगस्टर्स हैं उनको भी सीखना चाहिए, चाहे किसी भी उम्र के हों, खैर, कि कुछ भी चीज़ आप कंज्यूम करते हैं कभी भी लाइफ के अंदर तो P A U S E pause ज़रूर दें यार। और उससे क्या होता है कि आपका जो गुस्सा भी होता है वो भी थोड़ा सा शांत हो जाता है, आप और चीज़ों की कॉन्टेम्पलेशन भी करते हो। अब यही चीज़ आप बड़े बड़े मुद्दों के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो, चाहे वो सियासत के मामले हों, पॉलिटिक्स के मामले हों, टेररिज्म का मामला हो, चाहे वो आपके सरहदों के मामले हों, कोई भी मामला हो, ऐसा तो कोई बड़ा मामला नहीं होता जो सुलट नहीं सकता होगा। अगर आप उसको पॉज दें, ठंडे दिमाग से सोचें और दूसरे को ह्यूमन समझें, ये भी समझें कि अगर मैं अपने शूज़ से निकल के उसके शूज़ के अंदर जाऊं तो वो क्या फील करता है। एक बहुत बड़ी बात होती है जो बड़े बुज़ुर्ग भी बोल गए कि आप इसलिए नहीं रिमेंबर करे जाते कि आपने क्या कर दिया, आप इसलिए रिमेंबर करे जाते हैं कि आपने किसी को क्या फीलिंग दी। कई बार आपके एक्ट इतने ज़्यादा किसी के लिए पॉजिटिव नहीं होते, बट आपके कई बार जो आप फीलिंग दे गए कि यार मैं हूँ, मैं बड़ा भाई, मैं तेरे साथ हूँ, उसको कॉन्फिडेंस फील हुआ, या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जो भी भावना उसको दे के गए, उस भावना से उसके मन में जो आपके लिए एक परसेप्शन इमेज बनती है, उसी से लोग आपको याद रखते हैं, आपके एक्ट से कम रखते हैं। जबकि हम लोग ये सोचते हैं कि हमारे एक्ट से हमें लोग याद रखते हैं, हमें इसमें एक्ट से याद नहीं करते, हमें हमारे बिहेवियर की वजह से याद किया जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा बड़बोले हैं, मुंह पर ही सीधा लठ मारने की बात करते हैं, लेकिन आपका शायद एक्ट सही होगा, लेकिन आपकी फिर भी इज्जत उसके दिमाग में नहीं होगी दूसरे इंसान के हाथ में। बहरहाल, coming back to this trailer, this is amazing trailer यार। I would call this trailer a brave trailer. इतनी हिम्मत दिखा के सच बोल देना, और I don't know ये सर्टिफिकेशन वगैरह भी कैसे मिल जा मिल गई, क्योंकि अगर ऐसी कोई आवाज़ को दबाने की कोशिश करी जा रही होगी तो फिर अचानक से न, अ, क्या हुआ जिसकी वजह से अब ये आवाज़ बाहर आ पा रही है यार। मतलब अगर ऐसा एंटरटेनमेंट की वजह से ही अगर हमें अ, अगर नई इन्फॉर्मेशन और मिल सकती है तो नथिंग लाइक it यार। और I am sure जब ये मूवी आएगी तो न्यूज़ चैनल से लेके बाकी सारे रिव्यूअर से लेके और जो भी जानकार पंडित हैं जिनको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पता है इसके बारे में, वो अपनी प्रतिक्रिया और ज़्यादा बताएंगे इसके बारे में। और जो लोगों को अब तक जस्टिस नहीं मिला है, जो अभी तक अपने घरों तक नहीं पहुंच पाए हैं, वो शायद अपने घर में पहुंच पाएंगे। ठीक है, तो इस मूव इस trailer के लिए मैं कोई, अ, कोई स्कोर नहीं दूंगा movie shuvie, मैं सिर्फ थम्स अप बोलूँगा और नमस्ते करूँगा और कुडोस बोलूँगा विवेक अग्निहोत्री को, जिन, जिन्होंने इतना ब्रेव अटेम्प्ट किया है। तो मिलते हैं एक और Review एक और अपडेट के साथ, बने रहिए, बाय बाय।